दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ, शाम को आज मैं टहल रही थी अपने बगिया में तो मुझे बहुत ही सुंदर खुशबू आई। मैं सोची, ये खुशबू कहाँ से आ रही है? तो दोस्तों, ये फूल होगा, वो फूल होगा, इस तरह से सूंघते सूंघते दोस्तों, वो खुशबू पहचान कर जब मैं गुलाब का फूल के पास पहुँची तो मुझे पता चल गया, ये जो महक आ रही थी, ये तो गुलाब का फूल से ही आ रही थी। तो दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले आप लोगों को स्वागत है आपके अपने चैनल पर। और आप क्या देख रहे हैं? आप देख रहे हैं Gardening and Farming का हिंदी वर्सन। तो दोस्तों, फूलों का राजा होता है गुलाब। ऐसा एक भी बगिया नहीं है जहाँ पर गुलाब का पौधा ना हो। दूसरों की तरह दोस्तों, मेरे बगीचे में भी गुलाब का कुछ पौधा है। कुल मिलाकर दोस्तों, पंद्रह वैरायटी का पौधा है। वेराइटी, यहाँ पर आ गया वेराइटी की बात। तो दोस्तों, ये जो वेराइटी है ना, ये मुझे कुछ नहीं पता कौन सा वेराइटी, क्या वेराइटी, गुलाब का बारे में मुझे ज़्यादा कुछ नहीं पता। तो मैं आगे ध्यान रखूँगी। अगर आप लोगों को चाहिए तो मैं गुलाब के ऊपर रिसर्च करके, नॉलेज गेन करके और होमवर्क वगैरह करके आपके लिए एक बढ़िया बढ़िया वीडियो, एक नहीं बहुत सारा बढ़िया बढ़िया वीडियो मैं पोस्ट कर दूँगी। लेकिन अभी के लिए मुझे सिर्फ कलर का पता है। तो दोस्तों, मैंने ऐसा किया, ये फ़ोटो में ले लिया गुलाब का एक एक करके, जितना भी फूल खिले थे मैं ले लिया और उसके ऊपर जो मुझे लगा कि इसका कलर ये हो सकता है, इसका ये कलर हो सकता है, मैं उसके ऊपर कलर का नाम लिख दिया हूँ। और अगर आपको लगे कि नहीं, इसका ये कलर नहीं हो सकता, मैं कुछ गलत लिखी हूँ, तो आप वो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं ताकि मैं आगे ध्यान रखूँगी। तो दोस्तों, चलिए गुलाब का फूल देखते हैं और वीडियो का आनंद लेते हैं। एक्चुअली दोस्तों, गुलाब का फूल मैं इसलिए नहीं रखी मेरे बगीचे में और इस तरह ज़्यादा तवज्जो दिया नहीं, नहीं रखी। आप भी सोच रहे होंगे लड़की तो पागल है, बोल रही है नहीं रखी, फिर वो दिखा रही है पंद्रह वेराइटी। दोस्तों, बात ये है, अगर मैं ध्यान दे के अच्छी तरह से दूसरे फूल की तरह गुलाब को रखी होती, कम से कम पचास वेराइटी आज मेरे पास होते। पंद्रह है क्योंकि मैंने कम ध्यान दिया। मतलब बाई हार्ट अगर मैं चाहूँ गुलाब रखने के लिए चाहती तो कम से कम पचास वेराइटी तो हो ही जाते मेरे पास।
क्योंकि दोस्तों ये बहुत कॉस्टली पौधा होता है। डेढ़ सौ के नीचे कोई भी गुलाब तो आता ही नहीं, हमारे यहाँ तो नहीं आता, आपके वहाँ आता है तो मुझे नहीं पता। एक एक पेड़ को मिनिमम एक सौ बीस, डेढ़ सौ दे के हम खरीदे हैं, दो सौ तक भी आता है। तो दोस्तों एक तो कॉस्टली पौधा है, दूसरा इसको ज़्यादा केयर करनी पड़ती है। अगर थोड़ा सा भी आप केयर नहीं किए इसमें फंगल अटैक आ जाएगा, पत्ते पीले पड़ जाएंगे और वो जो डाइबैक भी हो सकता है, ऐसा कुछ कुछ हो हो के वो आपका पेड़ मर जाता है। तो दोस्तों हमको इतना ध्यान देने के लिए टाइम नहीं है, इसीलिए हम गुलाब का पौधा ज़्यादा रखे नहीं और मुझे इंटरेस्ट भी नहीं था रखने के लिए। आ, लेकिन दोस्तों आज थोड़ा लग रहा है कि अब रखना पड़ेगा, क्योंकि इतनी भीनी भीनी महक तो कोई दूसरा पौधा दूसरा फूल तो दे ही नहीं सकता। तो दोस्तों इसीलिए आगे से मैं गुलाब भी कलेक्ट करूँगी और आप लोगों के लिए अच्छा अच्छा वीडियो बनाऊँगी। तो अभी के लिए दोस्तों हमारे बगीचे की गुलाब देखिए और आनंद लीजिए। तो दोस्तों आप लोग गुलाब देख लिए, लेकिन अब मेरे जाने की बारी भी आ गई। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है, लाइक शेयर सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कर लीजिएगा। और दूसरी बात है, अगर आप फेसबुक या फिर Atoplay में देख रहे हैं तो फॉलो और लाइक वहाँ पर भी कर लीजिएगा। मैं जल्द आऊँगी आपके सामने फिर एक वीडियो लेके, और तब तक दोस्तों आप इस वीडियो का आनंद उठाइए और मुझे इजाज़त दे दीजिए। Bye bye.